हलो फ्रेंड़ वेल्कम बाक टो हमेशा केक अन कुकिंग फ्रेंड़ आज हम बनाएंगे हाफ केजी के चॉकलेट फ्लेवर की केक एक न्यू ट्रिंदिंग डिजाइन के साथ हम ये केक बनाने वाले हैं बहुत इजी और क्लासिक केक डिजाइन है ये केक ओडर मुझे अपने रेगिलर कस्टमर से आया था फ्रेंड्स वो हमेशा मुझसे चॉकलेट केक ही बनवाती है तो चलिए बनाना शुरू करते है तो यहाँ पर मैंने चॉकलेट स्पॉंज के साथ साथ दो कपकेक्स भी टैयार किये है यह चॉकलेट ठिप कपकेक्स है तो यहाँ पर मैंने दोनों के लिए 200 ग्राम चॉकलेट प्रमिक्स लिया था मांकेट वाला उसमें 1 टेबिल स्पॉन ओल और पानी डाल कर बैटर रेडी करके इसे मैंने ओटी जी में 160 डिग्री 35 मिनिट्स के लिए मैंने इसे बेक कर लिया था कपकेक को आपको 20 मिन्त के बाद चेक करना है अगर डुद पे क्ली निकलती है तो कपकेक को आपको बीश में निकाल लेना है स्पॉन्ज को हम 3 लेयर में कट करेंगे आज मैं यहाँ पर 3 से कट करूँगी तो इस तरह से आपको नाइब से मार्किंग कर लेनी है और बीच में धगा फसाना है और क्रॉस करते हुए इसे बाहर निकालना है आपकी इवनली कटिंग अच्छे से होगी और जादा क्रम्स भी नहीं निकलेंगे इसे तरह से हम सेकेंड लियर को भी कट कर लेंगे और यहाँ पर मैंने शुगर सरप की जगर चॉकलेट सरप बनाया है तो इसके लिए हम हाफ कप पानी लेंगे उसमें चोटी दो चम्मच हम पाउडर शुगर डालेंगे और यहाँ पर मैंने घनाश रेड़ी किया है घनाश टूइस्ट वन रेशियो का है 100 ग्राम मैंने डाप चॉकलेट ली है इसमें 50 ग्राम मैंने विपिंग क्रीम डाल कर घनाश बनाया है आप फ्रेश क्रीम से भी घनाश बना सकते है और दूर डाल कर भी घनाश बना सकते है तो एक छोटा चम्मच हम घनाश शुगर सरप में डालेंगे और चॉकलेट सिरफ रेडी कर लेंगे यहाँ पे हाफ केजी के लिए मैंने 250 ग्राम क्रीम को स्टिफ पे काने तक बीट कर लिया था क्रीम आप अपने कस्टमर के रिक्वारमेंट के हसाब से बीट कर सकते हैं अगर उनको क्रीम जादा पसंद है तो आप जादा इस्सिमाल कर सकते हैं और क्रीम डिपैंड करती है कि आपकी केक डिजाइन किस तरकी है तो उस असाब से आप क्रीम ले सकते हैं तो यहाँ पे मैंने फॉस्ट लेयर रखी है और उसे चॉकलेट सिरफ से सोग करेंगे फर्स लेयर को आपको soaking कम करनी है और chocolate frosting यहाँ पर मैंने ready कर ली थी cream में आपको 3-4 चमच घनाश डालकर chocolate frosting ready कर लेनी है और अच्छे से हमसे spread करेंगे यहाँ पर 1-1.5 चमच आपको घनाश डालना है और इसे भी अच्छे से spread कर लेना है second layer मैंने यहाँ पर top जो हमारी layer होती है उसे उल्टा करके रखा है और उसे भी हम sugar syrup से soak करेंगे बीच के सबी gaps को आपको ferry करना है ताकि आपकी cake straight बने और इसे process को हम repeat करेंगे again हम एक से देच चमच घनाश डालेंगे इसे भी हम अच्छे से spread कर लेंगे और cake की जो नीचे की layer होती है उसे मैंने उपर रखा है ताकि हमारी cake के finishing बहुत अच्छे से आए इसे भी हम chocolate सरब से soak करेंगे और थोड़ा सा घनाश मैंने उपर की और spread कर लिया है और कम से कम cream से हम cake को crumble cook कर लेंगे यहां पर मैंने थोड़ी से cream ली है cream में royal gel color डाल कर इस तरह की cream टैयार कर लेनी है आप यहां पर टकोईश blue color का इस्तेमाल भी कह सकते है इस तरह से मैंने दो piping bag ready कर लिये है एक white cream से और एक blue cream से नीचे की तरफ हम blue cream apply करेंगे नीचे की और हमें जादा blue cream apply करनी है और top में हम white cream से frosting करेंगे तो इस तरह से आपको cream को cake पर apply करना है आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी सी ही space खाली रखी है और इस तरह से हम white cream को भी cake पर apply कर लेंगे सबसे पहले हमें top surface की smoothening कर लेनी है then side में हम हलके हातों से palette knife से cream को smudge करेंगे then scrapper से हम इसे smoothening कर लेंगे इस तरह से आपको scrapper लेना है और इस तरह से 45 degree आपको scrapper रखना है turn table गुमाना है आपकी smoothing easily हो जाएगी दोनों color को आपको mix नहीं करना है इस तरह से आपको एक से दो बार में scrapper गुमाएगे तो अच्छे से finishing हो जाएगी top surface में से हम exist cream को इस तरह से remove करेंगे हर बार आपको palette knife को अच्छे से clean करना है इस तरह से हम top surface की smoothing कर लेंगे यहाँ पर मैंने silicone brush लिया है इस तरह से हम silicone brush से pattern बना लेंगे आपको पहले blue cream है वहाँ पर घुमाना है और brush को clean करके done white cream है जहाँ पर घुमाना है दोनों cream को smurge नहीं करना है mix up नहीं करना है और उपर हम इस तरह से palette knife से pattern बना लेंगे आप यहाँ पर चमच का इस्तमाल भी कर सकते है और एक base को हमें clean करते रहना है यहाँ पर decoration के लिए मैंने इस तरह से 2D star nozzle का इस्तमाल किया है और open star nozzle ली है छोटी वाली nozzle है उसका कोई number नहीं है इसे मैंने online मंगवाया था तो इस तरह से हम 2D star nozzle से rosette बना लेंगे यहाँ पर हमें half cake पर इस तरह से design करनी है rosette बनाने के लिए आपको just press करना है और E बनाते हुए जहाँ से start किया था वहाँ पर ही complete करना है और open star nozzle से मैंने इस तरह से छोटे छोटे flowers बना लिये है और कुछ छोटे rosette बनाए बट वो अच्छी नहीं बने तो मैंने इसे knife से निकाल दिया है और यहाँ पर मैंने close star nozzle लिये है चोटी वाली nozzle लेनी है और इस सरह से मैंने यहाँ पर छोटे छोटे rosette बना लिये है मैंने सभी flowers को निकाल दिया और इस सरह से मैंने यहाँ पर तीन flowers बना लिये है यहाँ पर मैंने सभी flowers में golden balls रखे है यह edible होते है, sugar balls है और कुछ golden balls हम cake के side में जहाँ space खाली है वहाँ हम sprinkle करेंगे और यहाँ पर मैंने छोटे वाले भी sprinklers लिये है उसे भी हम sprinkle कर लेंगे इस सरह से और यहाँ पर मैंने side में golden flakes भी इस सरह से लगाए है और shiny look देने के लिए यहाँ मैंने silver luster dust का इसमाल किया है और friends इस तरह से मैंने दोनों cupcakes जो मैंने बनाए थे उसे भी मैंने ready कर लिया है इस तरह से friends अगर आप beginners है अपना काम दूसरों तक पहुँचाना चाहते है फैलाना चाहते है तो आपके के साथ कुछ extra जो भी आप बनाते है वो आप customer को टेस्टिंग के लिए दे सकते है इस तरह से जैसे मैंने यहाँ पे दो cupcakes बनाए ये cupcakes order की थे बट आप इस तरह से कुछ ने कुछ extra आप customer को दे सकते है जैसे cookies है या फिर brownie है तो इस तरह से आप अपना काम दूसरों तक फैला सकते है ताकि customer को पता चले कि आप भी इस तरह से कुछ बनाते है तो next time वो आपको order दे सकते है फ्रेंड्स आज की cake decoration आपको कैसे लगी मुझे comment section में ज़रू से बताईगा आज का वीडियो आपको informative लगा हो, helpful लगा हो तो like करे अपने friends and family के साथ share करे और ऐसी ही वीडियो के लिए मेरी चैनल को subscribe करे bell icon को press करे ताकि मेरी आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहे thank you for watching, bye bye